हेलो दोस्तों, मैं धर्मेंद्र कुमार, मेरे चैनल DKtechno52 में आपका स्वागत है। आज हम अपने वीडियो में बताने वाले हैं कि Pan Card track status किस तरह से आप कर सकते हैं। पहले मैं आपको यह बता दूं कि ट्रैक एंड ट्रेस किस लिए होता है। सपोज दैट मान लीजिए आपने नया कार्ड बनवाया है तो उसका एक रेफरेंस नंबर या एप्लीकेशन नंबर उसे बोलते हैं, आपको एक रिसीविंग प्राप्त हुई होगी। और यदि आपका पैन कार्ड बन गया है तो उसका स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं कि कब तक मेरे पास आएगा, मिलेगा कि नहीं मिलेगा, बना है या नहीं बना है। और यदि आपका कार्ड बन चुका है, आपके पास आ गया है, लेकिन उसमें कुछ करेक्शन है, करेक्शन में जैसे आपने नाम चेंज करवाया है या फिर डेट ऑफ बर्थ चेंज कराया है या फिर सिग्नेचर चेंज कराया है, क्यूआर कोड अपडेट कराया है, किसी तरह का अपडेट आप उसमें करवाते हैं तो एक निश्चित समय के बाद आपकी बेचैनी बढ़ जाती है कि आखिरकार मेरा पैन कार्ड किस कंडीशन और किस स्थिति में है। तो उसको ट्रैक एंड ट्रेस करने के लिए हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। वीडियो काफ़ी यूजफुल होने वाली है। तो सर्वप्रथम आपको हम बता देते हैं कि एप्लीकेशन की रिसिप्ट कैसी होती है। देखिए यहाँ आप देख सकते हैं कि इस तरह से हमें एप्लीकेशन रिसिप्ट मिलती है। आप स्क्रीन पर साफ-साफ देख सकते हैं मेरे दोस्तों। अब देखिए बात यह आती है कि अगर आप एन एस डी एल से दो वेबसाइट काम करती हैं हमारे पैन कार्ड के लिए और भारत सरकार उनको मान्यता प्रोवाइड की है। पहला कंपनी एन एस डी एल है, इसमें पहला दूसरा कोई नहीं है, दोनों एक दूसरे से टाई अप हैं जो कि सेवा प्रदाता हैं, ठीक है। तो पहला है एन एस डी एल और दूसरा है यू टी आई एस एल। अगर आपको पता करना है कि हमारा पैन कार्ड किस कंपनी से बना हुआ है तो आप अपने पैन कार्ड को बैक करेंगे, पीछे देखेंगे तो उस पर एन एस डी एल या U T I S L mention होगा, तो आप जान जाएंगे मेरा पैन कार्ड किस कंपनी से मैन्युफैक्चर हुआ है। तो चलिए दोस्तों, हम इसमें थोड़ा आपको कुछ बता देते हैं ताकि आपको नॉलेज मिल जाए। देखिए इसमें करना क्या है, सर्वप्रथम देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पहले नंबर पे, आप यहाँ देख सकते हैं, आप यहाँ देख सकते हैं कि जेंडर लिखा हुआ है। यहाँ पर देखिए मैंने पूरा फुल स्क्रीन कर दिया है। फुल स्क्रीन करने के बाद देखिए आप यहाँ देख सकते हैं कि पहले नंबर पे जितना पैसा लगा है एक सौ सात रुपया यह काट लिया है ऑनलाइन। और दूसरे नंबर पे क्या मेंशन किया हुआ है, एप्लीकेशन नंबर या कूपन नंबर, जो कि दस नंबर का होता है। पैन कार्ड नंबर भी दस नंबर का होगा, दस डिजिट का, टेन डिजिट का, और रेफरेंस नंबर भी, रिसीविंग नंबर भी आपका टेन डिजिट का ही होगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ देखिए नेम मेंशन किया गया है अप्लीकेंट का। इसके बाद अप्लीकेंट का यहाँ जेंडर है, अप्लीकेंट का यहाँ इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, डेट ऑफ बर्थ है अप्लीकेंट का, यहाँ फादर नेम है, और अप्लीकेंट का आधार नंबर है, नेम आप एज पर आधार, जो आपके आधार में है वहीं यहाँ पे नाम मेंशन हुआ है, वहीं आपके आधार पे है, तभी आपका डॉक्यूमेंट्स काम करेगा। अप्लीकेशन का कॉन्टैक्ट मोबाइल नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। कम्युनिकेशन एड्रेस, आपका कौन सा एड्रेस है यहाँ पे दिया गया है। इसके बाद रेजिडेंसी डिटेल्स है और नाना प्रकार के इसमें डिटेल्स है। यहाँ कंपनी का सर्विस नंबर दिया है, यहाँ पे भी कंपनी का सर्विस नंबर है और नीचे जिस सेंटर से आपने अप्लाई किया है यहाँ मेंशन किया हुआ है। तो सर्वप्रथम हमें जानना है कि एप्लीकेशन कूपन नंबर कहाँ है। देखिए एप्लीकेशन कूपन नंबर यहीं आपको मिलेगा। तो दोस्तों चलिए अब वीडियो को हम शुरू करते हैं। और सर्वप्रथम आपको मोबाइल को कोई ब्राउज़र ओपन कर लेना है, जैसे गूगल हो गया, इंटरनेट हो गया या क्रोम हो गया। तो हम इंटरनेट चलाते हैं। इंटरनेट हमें खोलने के बाद हमें यहाँ पे मेंशन करना है UTI PAN। जैसे हमने मेंशन किया UTI PAN, यहाँ देखिए लिख के आ गया है कि track pan dot U T I S L dot com, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करते हैं मेरे दोस्तों, आपको यह दूसरे पेज पे रीडायरेक्ट कर देता है। और यह देखिए U T I S L PAN का track and trace application बिल्कुल खुल गया है। अब यहाँ हमें मेंशन करना है application coupon number. Application coupon number भरने के बाद यहाँ देखिए, यदि आपके पास पैन कार्ड है, बन चुका है, उसमें करेक्शन करवाए हैं तो आप अपना पैन कार्ड भी डाल सकते हैं। दस नंबर का यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है। लेकिन अगर आपके पास एप्लीकेशन नंबर है तो आप एप्लीकेशन नंबर ही डालेंगे, ठीक है। इसमें क्या क्या दे रहा है, डेट ऑफ बर्थ, इसमें आपको डेट ऑफ बर्थ मेंशन कर देना है, ठीक है। और इसके बाद यह जो कैप्चा है इसमें आपको मेंशन कर देना है। चलिए एक बार पुनः हम आपको बता देते हैं। इसमें आपको कूपन एप्लीकेशन नंबर डालना है और अगर एप्लीकेशन नहीं है तो इसमें आपको पैन नंबर डालना है और इसमें आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है और इस कैप्चा को इसमें मेंशन कर देना है। मेंशन करने के बाद आपको सबमिट कर देना है। इतना करने के बाद जैसे आप सबमिट करते हैं यह दूसरे पेज पर आपको रीडायरेक्ट कर देता है। यहाँ पर देखिए दूसरा पेज मेरा खुल चुका है और इसमें हम सारा चीज़ मेंशन कर देंगे। देखिए मैंने मेंशन कर दिया है। एक बार आप पुनः गौर करें क्योंकि जानकारी बहुत ही अच्छी है और जानकारी होती है तभी आप कुछ कर सकते हैं, अन्यथा कुछ भी आप नहीं कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने कूपन नंबर डाल दिया है और यहाँ पे मैंने डेट ऑफ बर्थ मेंशन कर दिया और इस कैप्चा को इसमें मैंने मेंशन कर दिया। इसके बाद सबमिट करते हैं। जैसे आप सबमिट करते हैं देखिए मेरा डाटा पूरा खुल चुका है। इसमें आप समझ लीजिए आपको क्या कंडीशन बताई जा रही है। देखिए इसको हम थोड़ा बड़ा कर देते हैं।
जैसे ही आप इसको बड़ा करते हैं, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मेरा एप्लीकेशन नंबर जो था वह आ गया है और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, जो कैंडिडेट है उसका लास्ट नेम और फर्स्ट नेम का एक एक अक्षर यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ देखिए क्या, और यहाँ क्या है कि आप जो पैन कार्ड है, पैन कार्ड का लास्ट का दो नंबर और शुरू का दो नंबर किया हुआ है और बीच का हाइड कर दिया गया है। अब चलिए हम आपको इंस्ट्रक्शन दिखा देते हैं कि इंस्ट्रक्शन में आपको क्या लिखा हुआ है। यहाँ देखिए, your application is printed and processed successfully, PAN card processed the northern registration and consignment. आपका जो कंसाइनमेंट मतलब स्पीड पोस्ट से आपका आधार कार्ड आपके मेंशन एड्रेस पे भेज दिया गया है। यहाँ कंसाइनमेंट नंबर लिखा हुआ है, इसे आप ट्रैक ट्रेस कर सकते हैं स्पीड पोस्ट से। स्पीड पोस्ट को कैसे ट्रैक एंड ट्रेस करना है आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा और ईमेल आईडी डाल दीजिएगा, मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप मेरा वीडियो देख सकते हैं। बाईस चार दो हज़ार बाईस को आपके घर पे यह कार्ड भेज दिया गया है। इसके बाद क्या लिख रहा है कि current has been resent successfully your email ID. आपने जो ईमेल आईडी दिया था उस ईमेल आईडी पे ई पैन कार्ड सेंड कर दिया गया है। यदि आपका मोबाइल नंबर लिंक है तो आप उसे UTISL के ऑफिशियल वेबसाइट से उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। एक मिनट दोस्तों, थोड़ी सी जानकारी और मैं देना चाहता हूं आपको। देखिए, यह डिजिटल इंडिया है, सब सिक्योरिटी पे चलता है। किसी अननोन नंबर पे बात न करें, अधिक बात करेंगे तो बातों में आप उलझ जाएंगे। किसी अदर वेबसाइट को क्लिक न करें, किसी साइट को आप क्लिक न करें, एक्टिवेट न करें और कोई अपना एटीएम पिन या एटीएम कार्ड नंबर या पासवर्ड या सिक्योरिटी कोड किसी को आप साझा न करें। यदि आपने भूल से अपनी प्रामाणिकता उजागर कर दी है तो इमीडिएटली एंड तुरंत आप अपने पासवर्ड और पिन को रीसेट क्रिएट कर लें। आई होप मेरा वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा, अच्छा लगा होगा, बढ़िया लगा होगा। तो कृपया मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और जो बगल का बेल आइकन है उसे प्रेस कर दें और ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर देंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।